दोस्तों, हमारी प्रकृति अद्भुत और अविस्मरणीय जगहों से भरी हुई है। आज हम बात करने वाले हैं भारत में स्थित स्वर्ग जैसी अद्भुत जगहों के बारे में। ये जगह इतनी खूबसूरत और अद्भुत है कि भगवान भी इन जगहों पर रहना पसंद करते हैं, तो हम इंसान वहाँ क्यों नहीं जाना पसंद करेंगे। हेलो दोस्तों, मैं हूँ आपका दोस्त चंदू और स्वागत है आप सभी का rralfactz_cp में। नंबर पाँच पर बात करते हैं केरला की, जो कि भारत देश के दक्षिण में स्थित है। केरला, जिसे भगवान का देश भी कहा जाता है, केरला अपने आप में प्राकृतिक सौंदर्य की एक मिसाल है, जहाँ की हरियाली सबका मन मोह लेती है। केरला राज्य में ठीक अरब सागर के सामने कुछ ही दूरी पर स्थित है बैकवाटर्स के झीलों की श्रृंखला, जिसमें प्राकृतिक और कृत्रिम दोनों मिलाकर पांच झीलें हैं। इन अड़तीस झीलों में पीछे की तरफ जल आती है, इसी वजह से इन्हें बैकवाटर कहते हैं। यहाँ नदियों के किनारे कई गांव और नहर बसे हुए हैं, जहाँ से पर्यटक इन खूबसूरत झीलों का नज़ारा देखने आते हैं। केरल के बैकवाटर्स के इलाके सबसे लोकप्रिय पर्यटन स्थलों में से एक हैं। झीलों के आसपास की हरियाली को देखकर आप भी इसके दीवाने हो जाएंगे। केरला के बैकवाटर्स की सुंदरता भी चित्रकार के कल्पना से परे है। नदी, तालाब और नारियल के बगीचे प्रकृति ने इस जगह को दिल खोल के उपहार दिए हैं। नंबर चार पर बात करेंगे chandrataal_lake की, जो कि Himanchalpadesh में स्थित है। हिमाचल का दुर्गम क्षेत्र लद्दाख, जो कि चीन और तिब्बत की सीमाओं से सटा हुआ है, इसी स्पीति घाटी में है चंद्रताल झील। हिमालय की स्पीति घाटी, जिसे बर्फीला रेगिस्तान कहा जाता है, अपने अप्रतिम सौंदर्य के लिए प्रसिद्ध है। चंद्रताल झील तीनों ओर से ऊंची ऊंची पर्वत श्रृंखलाएं और नदी घाटियों से घिरी हुई है। इस झील का जल नीला और स्वच्छ है और इसे दुनिया का सबसे स्वच्छ झील कहा जाता है। इस झील के पानी का बदलता हुआ रंग विस्मयकारी है। इस झील के पानी का रंग पहले भूरा पारदर्शी, सूर्योदय के बाद नारंगी, फिर नीला तथा अंत में शाम को गहरा नीला हो जाता है। इस झील का बदलता रंग दुनिया में सबसे अद्भुत झील बनाता है इसे। और लोगों का कहना यह है झील पैंगोंग झील से भी खूबसूरत है। चंद्रताल हिमालय पर लगभग 4300 मीटर पर स्थित है। इस झील का आकार चंद्रमा के जैसा होने के कारण इसे चंद्रताल झील कहते हैं। लाहौल स्पीति जिले में स्थित ये शानदार झील ट्रैकिंग और कैंपिंग के लिए प्रसिद्ध है। चंद्रताल झील का व्यास लगभग ढाई किलोमीटर है तथा झील के चारों तरफ विशाल मैदान है, जो कि वसंत ऋतु में जंगली फूलों से भर जाता है। इस जगह को देखने के बाद दुनिया का कोई भी इंसान खुश हो जाएगा। Kashmir है कुछ ऐसा। Kashmir की शीतल आबो हवा, हरे भरे मैदान और खूबसूरत पहाड़ियों की हसीन वादियों में प्रकृति एक अद्भुत सौंदर्य की छटा बिखेरती है।
यही वजह है कि Kashmir हर दिल में बसता है और दुनिया वाले इसे धरती का स्वर्ग कहते हैं। यहाँ प्रतिवर्ष लाखों पर्यटक घूमने और अपनी छुट्टियाँ बिताने आते हैं। यहाँ पर कामकाज और घूमने के लिए लोग नौकाओं का सहारा लेते हैं। नंबर दो पर बात करते हैं अगाती आइलैंड की। यह आइलैंड lakshyadeep में स्थित है। इस द्वीप को lakshyadeep के प्रवेश द्वार के नाम से भी जाना जाता है। यह बेहद ही खूबसूरत द्वीप है। यहाँ पर आने के लिए आपको lakshyadeep के किसी भी हिस्से से बोट का सहारा लेना पड़ेगा। यहाँ पर नौकाएं ही यातायात का मुख्य माध्यम है। इसके अलावा अगाती ही पूरे lakshyadeep समूह में घरेलू हवाई अड्डा प्रदान करता है, जहाँ से हम आसानी से कोचीन और बेंगलुरु के लिए हवाई जहाज़ पा सकते हैं। बहुत थोड़ी सी जगह में बने होने के कारण यहाँ का हवाई अड्डा पूरे विश्व में मशहूर है। जब आप अगाती में कदम रखेंगे तब आप इसकी सुंदरता से इतने मंत्रमुग्ध हो जाएंगे कि आप अपने आप को नहीं रोक पाएंगे इसकी तारीफ़ करने के लिए। इसकी सुंदरता को देखकर विदेशों से भी काफ़ी पर्यटक यहाँ घूमने आते हैं। ये जगह आज भी व्यवसायीकरण की दृष्टि से बिल्कुल अछूती है। यहाँ आने वाले पर्यटक स्कूबा डाइविंग, गोता लगाने का भी लुत्फ उठाते हैं। यहाँ आने के बाद लोगों को यकीन नहीं होता है कि दुनिया में इतनी अच्छी जगह भी हो सकती है। नंबर एक पर बात करते हैं दोस्तों रन ऑफ kutch की, जो कि Gujrat राज्य में स्थित है। कोसों तक चमचमाती सफ़ेद रेत और हवाओं में गूंजती लोक धुनें, ये नज़ारा कहता है मुझे देखो, मैं अद्भुत हूँ, मैं हूँ kutch, मैं लाजवाब हूँ। इस रन को वाइट डिजर्ट के नाम यानी कि सफ़ेद रेगिस्तान के नाम से जाना जाता है, जो कि पूरी दुनिया में सबसे बड़ा रेगिस्तान है। साथ ही पाकिस्तान और सिंधु नदी से जुड़ा हुआ है। ये कुल तेईस हज़ार वर्ग किलोमीटर में फैला है। ये इतना विशाल है कि इसमें आपको तरह-तरह के इकोसिस्टम देखने को मिलेंगे। साल के महीनों में यहाँ अलग-अलग वातावरण दिखाई देते हैं। kutch के रन की सबसे बड़ी खासियत यह है कि सफ़ेद रेत, जिसका यह रंग उसे मौजूद नमक के कारण होता है। बारिश के दिनों में समुद्र तल से सिर्फ पंद्रह मीटर की ऊंचाई पर स्थित इस रन में पानी भर जाता है। लेकिन सबसे बेहतरीन होता है यहाँ ठंडी का मौसम। हर साल ठंडी के मौसम में यहाँ रन उत्सव मनाया जाता है। Gujrat की पहचान बन चुके रन उत्सव के जरिए देश विदेश के पर्यटक kutch की प्राकृतिक सुंदरता और यहाँ की संस्कृति से रूबरू होते हैं और उत्सव का आनंद उठाते हैं। ठंडी का मौसम यहाँ बहुत ही सुंदर होता है और यहाँ की चांदनी रात दुनिया में सबसे शानदार है। जब चांद की रोशनी सतह पर पड़ती है तो यहाँ रात में भी उजाला दिखाई देता है, जिसे देखकर हर कोई हैरान रह जाता है। दोस्तों, ये थे हमारे भारत देश के अद्भुत जगह। आपको कौन सी जगह पसंद आई हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।